जय हिंद, जय भारत, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं अमित कुमार और आप सभी का स्वागत है TGB MEDIA में। और हमारे बीच उपस्थित हैं मरवाही से जिला पंचायत सदस्य शुभम पेंद्रो जी। सर्वप्रथम स्वागत है आपका।
धन्यवाद आपका।
अच्छा, पहला क्वेश्चन मेरा ये रहेगा, आगामी चुनाव है तो आपकी विधानसभा, आपके क्षेत्र की अभी स्थिति कैसी है?
जी। देखिए, हमारे क्षेत्र की स्थिति हमेशा से मरवाही क्षेत्र कांग्रेस का गढ़ रहा है।
जी।
आप जोगी जी देख लीजिए या फिर जो भी आज तक विधायक रहे हैं, पहलवान सिंह मरावी जी हों, जो भी आज तक रहे हैं, हमारा क्षेत्र हमेशा से कांग्रेस का गढ़ रहा है और इस बार भी कांग्रेस जीत के आएगी, ये निश्चित तय है।
जी। जी। अच्छा, जैसे आगामी चुनाव है तो इस बार आपका किस रूप में सहभागी रहेगी, कैसे सपोर्ट करेंगे आप कांग्रेस पार्टी को?
जैसा जानते हैं कि मैं एक प्रदेश उपाध्यक्ष हूँ एनएसआई का, मेरे को संगठन ने एक छात्र नेता के तौर पर एक प्रदेश उपाध्यक्ष का पद दिया हुआ है।
जी। जी।
जो भी संगठन हमको दायित्व देगा उस दायित्व को एकदम दिल से निभाएँगे।
अच्छा, कका की वापसी कैसे रहेगी? सुनने में ये भी आ रहा है कि पचहत्तर पार है, इसमें आपका क्या कहना है?
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी लगातार जनहित में काम कर रहे हैं। वो किसानों की बात हो, युवाओं की बात हो, महिलाओं की बात हो, किसी की भी बात हो, ज़मीन से जुड़े हुए नेता हैं और वो ज़मीन को समझते हैं, कार्यकर्ताओं को समझते हैं, क्षेत्र को समझते हैं, छत्तीसगढ़ की मांगों को समझते हैं कि छत्तीसगढ़ की मांग क्या है और उस तरीके से निरंतर वह कार्य कर रहे हैं।
जी जी।
और हमें पूर्ण विश्वास है कि इस बार भी हमारा, अ, हमारे मुख्यमंत्री जी के तत्वावधान में चुनाव लड़ा जाएगा और हम पूर्ण बहुमत से इस बार सरकार बनाएँगे।
अच्छा जी, जैसे आपसे कुछ व्यक्तिगत क्वेश्चन है, आप इतने यंग में जो है जनपद सदस्य बने हैं और इतने यूथ को जो है आप साथ में लेके भी चलते हैं, तो उनको आप हमारे मीडिया के माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं एक ही संदेश देना चाहूँगा अपने युवा साथियों को, राजनीति में ज़रूरी नहीं कि आप आइए, आप शिक्षित रहिए, पहले तो पढ़ाई करिए, कॉलेज कंप्लीट करिए और शिक्षा लेते लेते कम से कम अपने अधिकारों का, अपने क्षेत्र के विकासों का कम से कम इतनी जानकारी आपको हो कि यदि कहीं अन्याय हो रहा है तो उस अन्याय के खिलाफ लड़ सकें और अपने क्षेत्र के, अपने गांव के, अपने घर वालों को न्याय के लिए लड़कर उनका सहयोग कर सकें।
जी। अच्छा, तो ये राजनीति में आपका आना कैसे हुआ, का सफ़र कैसा रहा, कोई प्रेरणा स्रोत थे कि आप अपने?
राजनीति का सफ़र ये था क्योंकि मैंने एजुकेशन मेरी अच्छी रही है। मैं शुरू में नवोदय चला गया, नवोदय के बाद इंजीनियरिंग कॉलेज से मेरा पास आउट हुआ है।
जी।
सभी मैं हमेशा एग्ज़ाम्स दे दे के मैंने कॉलेज पाया है, स्कूल पाया है। पर जब मैं एजुकेशन करके वापस घर को आया तो घर में देखा कि बहुत सारी कमियां हैं जो मुझे दूर करनी चाहिए। मेरा राजनीति का पहला मुद्दा ही यही था कि हमारे क्षेत्र में पीजी कॉलेज हो, पॉलिटेक्निक कॉलेज हो। आज दोनों चीज़ें हो गई हैं। माननीय भूपेश बघेल जी का आभार है कि हमारे क्षेत्र के हर हम और भी बहुत सारे मुद्दे हैं, एग्रीकल्चर कॉलेज के मुद्दे वो भी पूरे हो गए हैं। लगातार हम और भी बहुत सारे एजुकेशन और हेल्थ हमारा मेन विषय है और उसी विषय पर निरंतर कार्य चल रहा है।
तो ऐसे आपका मतलब राजनीति में आना हुआ।
हाँ, राजनीति में आने का मेन विषय यही है, क्षेत्र का विकास, क्योंकि हम इतना पढ़ लिख ले जाते हैं, उसके बाद नौकरी करते हैं, पर अपने क्षेत्र और अपने मातृभूमि को भूल जाते हैं। हमको मातृभूमि का काम करना है, अपने मातृभूमि के लिए जीना है, यही एक ध्येय है और इसी चीज़ के लिए हम राजनीति में आए हुए हैं।
चलो धन्यवाद। तो शुभम पेंड्रो जी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। अपना
आपसे भी बात अच्छा लगा कि आपने हमको इतना प्यार दिया, आपने हमको पूछा, इसके लिए बहुत बहुत आभार।
और अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो साथियों, हमारे बीच थे शुभम पेंड्रो जी, और ऐसे ही खबर और ऐसे ही न्यूज़ के लिए बने रहे TGB MEDIA के साथ। मैं अमित कुमार, धन्यवाद।